हेलो, हाय, आदाब, नमस्कार सम्मानित साथियों, welcome to YouTube channel TET point. आज हम बातचीत करने जा रहे हैं डीबीटी से संबंधित महत्वपूर्ण निर्देश और जो आपके सामने समस्या आ रही हैं उनका समाधान। <clears throat> समस्त बीईओ, एचएम, आईएचएम के लिए ये महत्वपूर्ण वीडियो है और छः बारह दो हज़ार इक्कीस के बाद से डीबीटी के द्वितीय चरण की प्रक्रिया हेतु राज्य स्तर पर बैच बनने शुरू हो जाएंगे और इन निम्न प्रक्रियाओं को तत्काल रूप से आपको पूर्ण करना है, वरना आपको समस्या हो सकती है। तो आज हम इन प्रक्रियाओं पर जो बताई गई हैं उन पर चर्चा करेंगे। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको सर्वप्रथम प्राप्त हो सके और शेयर भी करें। शेयर करने से ज्ञान घटता नहीं, ज्ञान बढ़ता है। साथ ही यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल के व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के लिंक के माध्यम से जुड़ सकते हैं। तो चलते हैं आज की वीडियो के शीर्षक की तरफ। <clears throat> तो डीबीटी महत्वपूर्ण निर्देश समाधान, समस्त बीईओ, एचएम, आईएचएम ध्यान दें। दिनांक छः बारह दो हज़ार इक्कीस के बाद से डीबीटी की द्वितीय चरण की प्रक्रिया हेतु राज्य स्तर पर बैच बनने शुरू हो जाएंगे। अतः निम्न प्रक्रिया को पूर्ण करें। इसमें है किन किन प्रक्रियाओं को हमें पूर्ण करना अनिवार्य है, उस पर हम देखते हैं। समस्त अध्यापक डीबीटी हेतु अवशेष फ्रेश स्टूडेंट का वेरिफिकेशन तत्काल पूर्ण कर लें, जिनका बाद में बच्चों का एडमिशन हुआ था और उनका वेरिफिकेशन नहीं हुआ तो उनका आप वेरिफिकेशन करना है आपको। यदि किसी बच्चे के रजिस्ट्रेशन विवरण में कुछ गलती रह गई है और वो वेरिफिकेशन भी हो गया है तो इसके विवरण को बीईओ लॉगिन इन से संशोधित किया जा सकता है। <clears throat> मान लीजिए किसी बच्चे का आपने रजिस्ट्रेशन किया और उसमें कुछ फॉल्ट हो रह गया है तो वो आपके माध्यम से नहीं हो सकता, वो बीईओ लॉगिन के मार्फत से ही होगा, अर्थात बीआरसी के स्तर से ही होगा।
तीसरा बिंदु है, जो बच्चे नाम लिखाकर अन्यत्र चले गए हैं और उनका डीबीटी वेरिफिकेशन हुआ है अथवा नहीं हुआ हो, यदि भुगतान हेतु राज्य स्तर से उनका बैच नहीं बना है या भी भुगतान नहीं हुआ है तो उन्हें बीओ लॉगिन से ड्रॉप आउट कराया जा सकता है। तो कोरोना काल में कुछ बच्चे ऐसे हुए थे कि कई जगह अपने नाम लिखा लिए थे, लेकिन वो फिर अपने मूल विद्यालय चले गए थे या अपने जो रिश्तेदार में आए थे वहाँ अपना नाम लिखा लिया था, लेकिन फिर वो अपने मूल स्थान पर चले गए थे। तो ऐसे बच्चों के नाम आप वेरिफिकेशन भी हो चुका था, लेकिन अब उनको आप ड्रॉप आउट नहीं कर सकते। उनको ड्रॉप आउट आप बीआरसी स्तर से, बीओ लॉगिन स्तर से ही किया जा सकता है। तो उनकी आप सूची बना करके बीआरसी पर आपको देनी होगी। डीबीटी के प्रथम चरण में <clears throat> अप्रमाणित छात्र पुनः वेरिफिकेशन हेतु फ्रेश स्टूडेंट में प्रदर्शित हो रहे हों। यदि किसी विद्यालय में प्रेरणा पर पंजीकृत बच्चों की संख्या की अपेक्षा <clears throat> डीबीटी ऐप पर बच्चों की संख्या कम या अधिक दिख रही हो तो वो डुप्लीकेट एंट्री के कारण हो सकता है। उसे सात ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक अपडेट कर दिया जाएगा। तो इस काम को भी आप कर लें कि यदि आपकी संख्या कम या ज़्यादा दिख रही है तो आप चेक कर लें कि कहीं डुप्लीकेट बच्चे तो नहीं हैं और उनको आप ड्रॉप आउट करा लें। यदि बच्चे ज़्यादा दिख रहे हैं तो आप उनको ड्रॉप आउट करा लें। अनसीडेड रिपोर्ट में शामिल अद्यतन बच्चों के अभिभावक अपना कोई भी खाता आधार सीड करा सकते हैं। सीड करा कर आपको अवगत करा दें तो डीबीटी ऐप पर अध्यापक द्वारा उसको सीड मान लिया जाए और चेक बॉक्स को ओके कर विवरण अविलंब अपडेट कर लिया जाए। ध्यान रहे, खाता विवरण बदले जाने की आवश्यकता नहीं है, वो एडिट नहीं हो सकता। ये डीबीटी आधार बेस्ड है। <clears throat> तो एक नया ये अनसीड ऑप्शन है डीबीटी प्रेरणा में, आप वहाँ जाएंगे तो जब किसी बच्चे का इन इस सूची में, इस ऑप्शन में उन बच्चों की सूची है जिनका वेरिफिकेशन तो हो गया लेकिन आधार लिंक नहीं होने के कारण, निष्क्रिय होने के कारण, अर्थात कुछ फॉल्ट होने के कारण उनको प्रमाणित नहीं किया गया और अनसीड में डाल दिया गया था क्योंकि ये लिंक नहीं हुए थे, आधार बैंक से नहीं हुए थे। तो आप जब उनसे मालूम करेंगे और वो कह देंगे कि हाँ हमने करा लिया, तो आप उनको उस चेक बॉक्स को ओके कर देंगे सीड वाले पर जा कर के।
अनसीड में जाकर के, और वो टीचर वाले ऑप्शन में पहुंच जाएंगे। आगे चलते हैं। जो विद्यालय का एक से आठ तक संचालित हैं और उनके ऐप पर केवल पीएस केवल यूपीएस के बच्चे शो हो रहे हैं, उनका विवरण संबंधित खंड शिक्षा अधिकारी निर्देशित निर्धारित एक्सेल शीट के प्रारूप पर परियोजना के बीओ ग्रुप पर शेयर कर सूचित करेंगे या टेक्निकल टीम से व्यक्तिगत बात कर उनकी समस्या दूर कर देंगे। आठवां है, अध्यापक बीओ लॉगिन से रिवर्ट किए गए बच्चों को भी वेरीफाई करना सुनिश्चित करें। यदि उनके प्रेरणा रजिस्ट्रेशन विवरण में कोई संशोधन करना है तो बीओ लॉगिन से ही होगा। तो जब आपने वेरीफाई करने के लिए बच्चों को प्रमाणित किया था और प्रमाणित करने के बाद आपने बीओ को भेज दिए थे, लेकिन वहाँ से कुछ बच्चों को में फॉल्ट आया था, कुछ अकाउंट में कुछ त्रुटि आई थी, तो उन्हें रिवर्ट किया था या आपने कराए थे, तो आप उनको संशोधन करके और आप उनको वापस कर सकते हैं, वेरीफाई कर सकते हैं प्रमाणित कर करके। और समस्त बीईओ सस्पेक्टेड स्टूडेंट के डाटा को अविलंब संबंधित विद्यालय के अध्यापकों से संपर्क करते हुए उनसे सूचना प्राप्त करते हुए वेरीफाई कर दें। तो सस्पेक्टेड वो स्टूडेंट हैं जो एक, एक, एक ही बच्चे ने दो स्थानों पर अपना एडमिशन ले लिया था और सेम डाटा है, तो वो सस्पेक्टेड स्टूडेंट हो रहे हैं। तो उनको आपको ये करना है कि यदि इस प्रकार की कोई आपके पास सूचना आती है बीओ के माध्यम से, बीआरसी के माध्यम से, तो आपको उनको वेरीफाई करना है और यदि यदि सही है तो ठीक है, और अन्यथा आप उनको कह देंगे कि हाँ ये बच्चा यहाँ पर नहीं पढ़ रहा, ये यहाँ से जा चुका, और उसको ड्रॉप आउट करा सकते हैं। समस्त बीओ एक से अधिक बच्चे वाले अभिभावकों के विवरण को भी संबंध से संबंधित से सत्यापन करते हुए वेरीफाई करें, जो सही है उसे एक्सेप्ट करें। यदि किसी अभिभावक के पास एक से अधिक खाते हैं और वह सभी खाते आधार से सीडेड हैं, तो लास्ट में आधार से सीडेड खाते भी खाते में ही डीबीटी का पैसा जाएगा।
मान लीजिए किसी बच्चे के, किसी बच्चे के अभिभावक के पास कई खाते हैं तो लास्ट में जिस खाते से आधार को लिंक किया है उसी में बच्चे का पैसा जाएगा, चाहे आपने दूसरे अकाउंट को ही फीड क्यों ना किया हो, अपडेट क्यों ना किया हो, लेकिन उसी खाते में जाएगा जो लास्ट में लिंक किया हो। और बारहवां है, विद्यालय में प्रेरणा डीबीटी ऐप पर अध्यापकों के द्वारा जो बैंक खाता फीड किया गया है, जरूरी नहीं है कि डीबीटी की धनराशि उसी खाते में आए। धनराशि उसी अभिभावक के आधार से सीडेड अन्य खाते में जा सकती है जिससे लिंक है। और तेरहवां है, अंगूठा मशीन में अंगूठा लगाकर धनराशि को निकालने के लिए यह जरूरी नहीं है कि वह खाता आधार से सीडेड हो, इसलिए यह जरूर पता कर लें कि बैंक खाता आधार से सीडेड है या नहीं। <clears throat> तो कुछ अभिभावक अंगूठा लगा करके पैसा निकाल लेते हैं या जमा कर देते हैं, तो वो सोच लेते हैं कि ये हमारा आधार बैंक से सीडेड है, लिंक है, लेकिन ऐसा सभी जगह नहीं है, तो आप इस चीज़ को चेक करा सकते हैं। डीबीटी की धनराशि के लिए यह जरूरी नहीं है कि धनराशि आपके बैंक खाते में ही आए, वह धनराशि आपके बैंक खाते में, पोस्ट ऑफिस के खाते में, स्वयं सहायता समूह के खाते में या अन्य किसी योजना के अंतर्गत खुलवाए गए खाते में धनराशि आ सकती है जो आधार से सीडेड हो, लिंक हो। <clears throat> यदि अभिभावक का खाता ऋणात्मक श्रेणी में है तो ग्यारह सौ रुपये की धनराशि में से वह ऋणात्मक धनराशि को काटते हुए अवशेष धनराशि आपके खाते में जमा राशि के रूप में प्रदर्शित होगी। तो यहाँ ऋणात्मक से अभिप्राय यह है कि मान लीजिए आपका ग्रामीण बैंक है और वहाँ पर एक हज़ार रुपये से रुपये की धनराशि मिनिमम होनी चाहिए, लेकिन आपने पैसे निकाल लिया है तो जितनी मिनिमम राशि कम हुई उतना पैसा वो एक मानक के अनुसार वो बैंक काट लेगा और जो आपकी धनराशि आई है उसमें से काट लेगा, बाकी आपको प्रदर्शित होगी। डीबीटी कार्य को सर्वोच्च प्राथमिकता देते हुए अध्यापक, खंड शिक्षा अधिकारी जनपद स्तर से अविलंब पूर्ण किया जाए। यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें। TET point by Mohammad YUSUFALI. धन्यवाद।